Hello everyone, welcome you all in my YouTube channel Unique Aviation. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एयरक्राफ्ट के fuel की, मतलब वहाँ कौन सा fuel यूज़ होता है और एयरक्राफ्ट के फ्यूलिंग सिस्टम के बारे में कि आखिर उस fuel को इंजन तक कैसे पहुँचाया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना ये important video. First of all thank you everyone, we all know aviation need support. मैं अपना कर रहा हूँ, आप अपना करिए। प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। सबसे पहले ये बताइए कि एयरक्राफ्ट का fuel क्या होता है। कोई भी इंजन हो, अगर उसे एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है तो उसे fuel की ज़रूरत भी पड़ती है। इसी तरह से एयरक्राफ्ट में भी एनर्जी के लिए, यानी उसको आगे बढ़ने के लिए और हवा में उड़ने के लिए एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, जो कौन देता है? एयरक्राफ्ट का fuel. अब स्मॉल एयरक्राफ्ट और मॉडर्न एयरक्राफ्ट में अलग-अलग fuel यूज़ किए जाते हैं। जो स्मॉल एयरक्राफ्ट थे यानी छोटे एयरक्राफ्ट और छोटी दूरी पर उड़ते थे यानी कम ऊंचाई पर उड़ते थे, उनमें हम यूज़ करते थे gasoline. Gasoline एक पेट्रोल ही होता है कह सकते हैं आप, जो कि हल्का ब्लूइश कलर का होता है। बट हम मॉडर्न एयरक्राफ्ट में इस gasoline का यूज़ नहीं करते हैं, ठीक। इसमें हम यूज़ करते हैं ATF यानी Aviation turbine fuel का, जो कि एक kerosene होता है, ठीक। जी हाँ, मिट्टी का तेल। अब इसको Jet Fuel भी कभी-कभी कहा जाता है। और याद रखिए, जितने भी गैस turbine-engine आपको मिलेंगे, चाहे वो टर्बो प्रॉप हो, चाहे वो टर्बो सॉफ्ट हो, चाहे वो टर्बो फैन हो, कोई भी अगर वो गैस turbine-engine है तो उसमें ATF ही यूज़ किया जाता है। अगर हम इसके कलर की बात करें तो ये लगभग लगभग स्ट्रॉ कलर का होता है, या आप कह सकते हैं कि ये कलरलेस होता है, ठीक। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे दिमाग में आता है वो ये कि जब ये सिंपल kerosene है तो फिर इसे हम ATF यानी Aviation turbine fuel के नाम से क्यों जानते हैं? तो उसका रीज़न ये है कि हमारे एयरक्राफ्ट को बहुत ही हायर एल्टीट्यूड्स पे उड़ना होता है, जहां पर टेम्परेचर और प्रेशर दोनों ही कम होते हैं। तो इस कारण से इसमें हम कुछ अलग एजेंट्स का इस्तेमाल करते हैं, यानी उसमें मिक्स करते हैं, ठीक। क्या-क्या चीज़ें मिक्स करते हैं? पहली चीज़ जो होती है उसे कहते हैं एंटी आइसिंग एजेंट। इनका इस्तेमाल क्यों किया जाता है? इसलिए क्योंकि हम जानते हैं दुनिया का कोई भी पेट्रोलियम हो यानी कोई भी fuel हो, उसमें थोड़े अमाउंट में वाटर प्रेजेंट ज़रूर होता है, ठीक। अब हायर एल्टीट्यूड पे वो आइस में ना जम जाए, इसके लिए हम एंटी आइसिंग एजेंट्स का यूज़ करते हैं। दूसरा, ल्यूब्रिकेटिंग एजेंट्स का यूज़ करते हैं, यानी इसी ATF में ही हम कुछ ल्यूब्रिकेटिंग एजेंट भी मिलाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जितने भी हमारे पंप्स होते हैं जो कि अल इसी में यानी fuel में हमेशा डूबे हुए होते हैं, उनको ल्यूब्रिकेशन की भी ज़रूरत पड़ती है। तीसरी चीज़ हम इसमें मिलाते हैं एंटी करोजन मटेरियल्स, ठीक। इनका इसलिए इस्तेमाल किया जाता है ताकि हमारे जो स्टोरेज टैंक्स हों जिसमें इस ATF को भरा जाता है उनमें करोजन ना लग जाए या फिर उसमें फंजाई वगैरह ना प्रोड्यूस हों, ठीक। तो ये तो बात हो गई हमारे ATF की खासियत की। अब अगर हम बात करें एयरक्राफ्ट के fuel system की, तो fuel system में सबसे बड़ी बात कि उसमें एक स्टोरेज टैंक होना चाहिए, उसमें एक पंप होना चाहिए, उसमें फ़िल्टर होने चाहिए, उसमें कुछ वाल्व्स होने चाहिए, fuel लाइंस होनी चाहिए जिनसे हम लेकर के जाएंगे fuel को, मीटरिंग डिवाइस होनी चाहिए जो ये नाप सके कि हमें कितने अमाउंट में fuel इंजन को देना है, मॉनिटरिंग डिवाइस होनी चाहिए जो ये देख सके कि जिस अमाउंट में हम fuel को भेज रहे हैं वो उसी अमाउंट में जा रहा है, उसका टेम्परेचर क्या है, उसका प्रेशर क्या है। ये सारी चीज़ें मॉनिटरिंग डिवाइस की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती हैं। अब हमारा अगला सवाल आता है कि आखिर कितने तरीकों से इन fuel system का यूज़ किया जाता है हमारे Aviation में। तो याद रखिए, एयरक्राफ्ट का fuel system दो तरीकों का हो सकता है, पहला gravity fed fuel system और दूसरा pump fed fuel system. ये दो तरीके के fuel system हमारे Aviation में यूज़ किए जाते हैं। जो gravity fed fuel system है ये स्मॉल एयरक्राफ्ट्स में यूज़ किए जाते हैं जो कि छोटे होते हैं और जिनका विंग ऊपर लगा होता है। एग्जाम्पल के लिए आप सेसना एयरक्राफ्ट को कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, जो हम fuel का डिप्लॉयमेंट करते हैं, मतलब fuel हमारे टैंक से लेकर के इंजन तक जो पहुंचता है वो with the help of force of gravity, ठीक है। अब इस, इसमें भी यानी ग्रेविटी सिस्टम में भी हम पंप का यूज़ करते हैं, किसके लिए, या तो इंजन की प्राइमिंग के लिए या फिर इमरजेंसी कंडीशंस के लिए। इंजन की प्राइमिंग का मतलब इन केस अगर हमारा इंजन नहीं स्टार्ट हो रहा है ड्यू टू लो टेम्परेचर्स तो हम उसे एक्स्ट्रा fuel प्रोवाइड कराते हैं, ठीक। और ये उन्हीं एयरक्राफ्ट्स में यूज़ किया जा सकता है जो थोड़ी ऊंचाई तक उड़ते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं अपने सबसे मेन और सबसे important fuel pump fed system की, ठीक है, कि आखिर pump fed system क्या होता है। तो याद रखिए जितने भी मॉडर्न एयरक्राफ्ट होते हैं या फिर आप कह लीजिए ऑलमोस्ट हर एक एयरक्राफ्ट में इसी fuel pump fed system का यूज़ किया जाता है, ठीक। इसमें हम क्या करते हैं, booster pump या fuel pump, उसी दोनों एक ही नाम है, या तो आप booster pump कह लीजिए या fuel pump कह लीजिए, इन दोनों की हेल्प से हम क्या करते हैं, अपने fuel को स्टोरेज टैंक से लेकर के इंजन तक पहुंचाते हैं। इसकी सबसे बड़ी खासियत ये होती है कि हमें ये नहीं कंसीडर करना होता कि हमारा fuel टैंक कहाँ पर है। आप fuel टैंक कहीं भी रखिए, हमारे booster pumps जो लगे होते हैं वो क्या करते हैं, fuel को इंजन तक सप्लाई करते हैं, ठीक है। तो ये तो हमने बात कर ली कि हमारे Aviation में यानी एयरक्राफ्ट्स में कौन-कौन से fuel system का यूज़ किया जाता है, ठीक। बट जब भी कोई fuel system डिज़ाइन किया जाता है तो उसमें दो बातें बहुत ही खास तरीके से ध्यान में रखी जाती हैं। पहला ये कि किसी भी कंडीशन में कम से कम एक इंजन को हमारा fuel system सप्लाई करता रहे, ठीक है, पहली बात। और दूसरी बात, किसी भी कंडीशन में हमारा fuel वेपर जो होता है वो इग्नाइट ना होने पाए। इन दो बातों का खास ध्यान दिया जाता है, ठीक। अब अगर हम बात करें अपने डीजीसीए क्वेश्चन की, तो सबसे पहला क्वेश्चन, कौन-कौन से fuel हमारे एयरक्राफ्ट में यूज़ किए जाते हैं, तो दो, एक होता है gasoline जो ये स्मॉल एयरक्राफ्ट में यूज़ होते हैं और दूसरा होता है ATF जो कि गैस turbine-engine में यूज़ होता है। इसे ATF क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें हम एंटी आइसिंग, ल्यूब्रिकेटिंग और एंटी कोरोजन मटेरियल्स का मिलावट करते हैं, ठीक। कितने तरीकों का होता है fuel system, तो दो तरीके का, एक gravity fed system जिसको स्मॉल एयरक्राफ्ट में यूज़ किया जाता है और दूसरा होता है fuel pump fed system जो कि मॉडर्न एयरक्राफ्ट में यूज़ किए जाते हैं। किसी भी fuel system में कितने कंपोनेंट्स होते हैं, तो वो होते हैं storage tank, pump, filter, valves, fuel lines, monitoring device और मीटरिंग डिवाइस, ठीक। इन चीज़ों का यूज़ किया जाता है। किन दो बातों का खास ध्यान दिया जाता है, पहला ये कि किसी भी कंडीशन में वो जो हमारा fuel system है वो एक इंजन को सप्लाई करता रहे और दूसरी बात कि किसी भी वजह से उसमें इग्निशन ना होने पाए। इन दो बातों का खास ध्यान दिया जाता है। अब अगली वीडियो में हम बात करने वाले हैं types of fuel टैंक की, कि वो क्या-क्या होते हैं, उनका यूज़ क्या होता है, ठीक। वीडियो आपको अगर पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, सब तक पहुंचाइए ताकि सबकी हेल्प हो सके। Thank you.